Welcome guys, आज हम लोग बात करने वाले हैं Accuracy और precision के बारे में। इससे पिछले क्लास में हम लोगों ने बात किया था measurement ऑफ टाइम के बारे में, जिसमें हमने सीजियम एटॉमिक क्लॉक पर चर्चा किया था। चलो ठीक है, आगे बात करते हैं। Accuracy क्या है समझते हैं। Accuracy नाम से ही पता चल रहा है, एकदम एक्यूरेट वैल्यू पता करने वाला चीज ना। एक्यूरेट वैल्यू जो बताता है वही उसका Accuracy है कहेंगे। Accuracy जितना अच्छा हो तो उतना अच्छा है। क्या है कहने का मतलब, देखो जैसे कि एकदम सिंपल अच्छे तरीके से समझते हैं। जैसे मान लो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यानी कि जी, जिसका वैल्यू होता है nine point eight metre per second square, यानी कि इसको हिंदी में गुरुत्व जन त्वरण भी कहते हैं। तो ये जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है nine point eight metre per second square, ये एक्चुअल में है। कोई आदमी क्या किया, इस अर्थ के आसपास इस चीज़ को नापने का कोशिश किया, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का। तो जब इसको नापा तो मान लो किसी का वैल्यू आ जा रहा है, जी का मान किसी के लिए आ रहा है nine point one metre per second square. एक और आदमी है जो उसको नापता है, जी को नापने का कोशिश किया, तो जैसे ही नापने का कोशिश करेगा तो मान लो उसके लिए जी का वैल्यू आ गया nine point four metre per second square. एक और आदमी है, जी का एक्चुअल वैल्यू यानी कि ट्रू वैल्यू, वो असलियत में जो मेन वैल्यू है वो कितना है, इतना है, ठीक। और एक आदमी नापा जी का वैल्यू, नापने का कोशिश किया, जो भी तरीका हो नापने का उस पर फोकस नहीं करना है, तो नापने का कोशिश किया, वो मान लो नापा nine point six metre per second square, ठीक है। चौथा एक और आदमी नापा जी का वैल्यू, वो नाप दिया ten point two metre per second square. एक और आदमी है जो नापा तो उसको आया जी का value nine point seven metre per second square, ठीक है। तो इस तरीके से ढेर सारा आदमी था जो कि नापा अपना अपने हिसाब से अलग अलग तरीके से, ठीक है। तो जब नापता है तो नापने के बाद देखो तो कौन सा वैल्यू जो है जी का वो इसके सबसे करीब है, सबसे करीब कौन सा है, नाइन पॉइंट सेवन, यही ना सबसे करीब है। बाकी इसके और इसमें पॉइंट सेवन का डिफरेंस है, इसमें इसमें पॉइंट एट फोर का, पॉइंट टू का, और ये तो भी पॉइंट फोर का, इसमें और इसमें क्या है पॉइंट वन का, जीरो पॉइंट वन का डिफरेंस है। यानी कि ये पांच बार नापा, पांच में से ये वाला जो वैल्यू है ये वैल्यू कहलाएगा कि ये ज़्यादा एक्यूरेट है। इन पांचों में से सबसे ज़्यादा एक्यूरेट कौन है, ऐसे बोलेंगे एक्यूरेट कौन है, किसका Accuracy हाई है, तो ये वाला का, इस मेजरमेंट का, फिफ्थ मेजरमेंट का Accuracy हाई है, पांचवें मेजरमेंट का। क्यों? क्योंकि कितना करीब एक्चुअल वैल्यू के, यानी कि ट्रू जो वैल्यू है उसका, उसके करीब से करीब कितना ज़्यादा करीब हम लोग नाप पाए हैं, वही कहलाता है इसका Accuracy. जो भी पढ़ाएंगे उसका बेस्ट पीडीएफ नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो सिर्फ समझने पे फोकस करना है, लिखने उखने पे नहीं। वो लिखने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ मिला हुआ है। चलो ठीक है, अब इसमें क्या है और अच्छे तरीके से समझ लेते हैं। एक और तरीका, जैसे एक रॉड ही है, रॉड है मान लो, इसका एक्चुअल जो वैल्यू है वो लेंथ है वो मान लो टू पॉइंट फाइव मीटर है असल में लंबाई, ठीक। तो अब असल में इतना लंबाई है, एक आदमी नापा तो स्केल लेकर के नापने का कोशिश किया तो उसको पता चला कि अरे, या फीता उता से नापा तो वो देखता है क्या कि अरे टू पॉइंट थ्री मीटर ही उसको नाप पा रहा है, ठीक। एक आदमी क्या कहते हैं और नाप रहा है जो कि नापा क्या टू पॉइंट सेवन मीटर, ठीक। अच्छा, एक आदमी तीसरा है जो नापा टू पॉइंट फोर मीटर ना। एक और आदमी है चौथा, वो नापा two point four five metre, ठीक। तो अब इसमें बताओ तो कौन सा वैल्यू जो है वो ज़्यादा एक्यूरेट है, यानी कौन सा वैल्यू ज़्यादा परफेक्ट है एकदम, इसका जो लंबाई है कौन सा, चारों मेजरमेंट में से चार बार जो नापे ना उसमें से किस बार वाले में ज़्यादा इसके करीब पहुंच पाए हैं इस एक्चुअल लेंथ के। एक्चुअल लेंथ इसका असल लंबाई इतना है, लेकिन सबसे परफेक्ट किस में नापे हैं, इसमें। ये एकदम ये वाला जो वैल्यू है ये इसके ज़्यादा करीब है ना, तो कहेंगे क्या कि चौथा जो मेजरमेंट है उसका Accuracy हाई है ना, वो ज़्यादा एक्यूरेट वैल्यू है, ये जा सबसे अच्छा वैल्यू एक्यूरेट वैल्यू है। क्यों? इन चारों में से ये अच्छा है ना। इसको नाप, इसको जो हम बता रहे हैं इसको रिप्रेजेंट करने के लिए ये ज़्यादा एक्यूरेट वैल्यू है क्योंकि इसके पास है, यानी कि एक्चुअल वैल्यू के कितना पास, कम से कम कितना करीब जाकर के नाप लिए, कितना क्लोज से क्लोज वैल्यू नाप लिए, वही कहलाता है क्या इसका Accuracy, ठीक है। अब एक चीज़ देखो आप, Accuracy जो है वो किस बात पे निर्भर करेगा, ये जरा सा समझने वाली बात है। अगर मान लो हम लोग किसी चीज़ को नापते हैं तो नापते समय कुछ ना कुछ एरर तो रह जाता होगा। कभी हो सकता है कि ठीक से नापे नहीं, फीता ठीक से नहीं पकड़े, या फिर क्या कहते हैं नापते समय हाथ हिल गया, या इसी को वैल्यू निकालते समय, या कुछ हो गया, कुछ भी बहुत तरह का एरर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्लास में। तो बहुत तरह से एरर हो सकता है नापते समय। तो जितना कम गड़बड़ी करेंगे उतना ज़्यादा अच्छे तरीके से वैल्यू को नाप सकेंगे, जितना कम गड़बड़ी करेंगे उतना एक्यूरेट वैल्यू नाप सकेंगे। यानी कि जो Accuracy होता है ना, वो ध्यान रखना आप कि Accuracy मेरा एरर के एरर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, उल्टा संबंध है। यानी कि एरर जितना कम करेंगे, गलती जितना कम करेंगे नापने में, उतना ज़्यादा Accuracy हाई होगा। यानी कि जितना एरर कम होगा, एरर कम करेंगे, एरर इन measurement ना, एरर इन measurement, next video में हमको पढ़ना है एरर इन measurement, ठीक है। अच्छा क्या है, जितना कम एरर होगा यानी कि जितना कम गड़बड़ी करेंगे नापने में उतना अच्छा Accuracy आएगा, यानी कि उतना अच्छा एक्यूरेट वैल्यू नाप सकेंगे। यहां से एक ऑब्जेक्टिव जैसा ये निकला term, accuracy is inversely proportional to error in measurement, ठीक है। Accuracy वगैरह को डिफाइन कर दिए ना, ये सारा चीज है। मोर एक्यूरेट ट्रू वैल्यू के आ, कम, जितना करीब से करीब हम लोग नाप सकते हैं किसी चीज को वही कहलाता है क्या, उसका Accuracy. अब बात करते हैं precision की। precision क्या हो गया उसको समझो आप। precision का फंडा ये है, precision ये बताता है कि किसी भी चीज को आप कितना बारीक से बारीक कितना नाप सकते हो, यानी कि कितना बारीक, कितना रिजोल्यूशन तक नाप सकते हो, कितना लिमिट तक नाप सकते हो। जैसे मान लो कि अगर क्या कहते हैं, यहाँ पर इस पे एक एग्जांपल देते हैं, ठीक है। देखो आप, सारा चीज है डिस्क्रिप्शन में आपको पीडीएफ में। तो precision में जैसे मान लो अगर कोई एक रड ही है, इसको एक आदमी नापा, ठीक है, तो एक आदमी नापता है जैसे इसको, तो ये बोला क्या है कि इसका दो मीटर जो है लेंथ है, ठीक है। अब देखो एक और आदमी है, वो क्या किया, जब इसको नापा तो वो बताया कि नहीं भाई इसका जो एक्चुअल वैल्यू है वो दो मीटर नहीं है बल्कि टू पॉइंट वन मीटर है ना, यानी इससे एक अंक आगे तक वो नाप के बताया। एक और आदमी है जो उसी चीज को नापा और परफेक्ट तरीके से नापा, तो और तरीके बताया कि नहीं two point one three metre है। तो यानी कि देख रहे हो कितना बारीक तक जाकर के पॉइंट के बाद आगे बढ़ रहे, यानी एकदम बारीक तक। जैसे कि मान लो हम आप लोगों को एक चीज दिखाते हैं, जैसे कि आप लोग एक ये चीज देखो, ये एक मीटर स्केल है ना, इस ये मीटर स्केल जो है इससे आप चाहोगे तो एक मिलीमीटर तक का डिस्टेंस नाप सकते हो। जैसे जीरो से एक तक के बीच में देखो तो ऐसे कर करके cut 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 दस छोड़ता है ना, तो एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर है, एकदम छोटा छोटा सा बारीक जैसा, एकदम बारीक जैसा। ये टोटल मेरा पंद्रह सेंटीमीटर का स्केल है, तो यहां से यहां तक एक सेंटीमीटर में दस गो ऐसा ऐसा है ना, तो एक एक मिलीमीटर एकदम सूता सूता भर का देख करके तुम यहां से मिला सकते हो। तो एक ये क्या करता है, मीटर स्केल क्या करता है, ये जो मीटर स्केल है वो क्या कर सकता है, एक मिलीमीटर तक नाप सकता है छोटा से छोटा बारीक चीज को। अच्छा, उसके बाद ये होता है वर्नियर कैलिपर्स, ठीक है, इसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे, प्रैक्टिकल का चीज है ये, ठीक है। वर्नियर कैलिपर क्या होता है ना, वर्नियर कैलिपर का क्या इच्छा है, वर्नियर कैलिपर ये क्या करता है, जीरो पॉइंट वन मिलीमीटर तक नाप सकता है। जीरो पॉइंट वन मिलीमीटर यानी एक मिलीमीटर का दसवां हिस्सा रहेगा ना, तो उसको भी नाप देगा ये, ठीक है, ये वर्नियर कैलिपर्स। उसके बाद एक और चीज आता है, क्या है भाई, ये स्क्रू गेज इसको कहते हैं, ठीक है। ये स्क्रू गेज क्या करता है कि zero point zero one millimetre यानी एक मिलीमीटर का भी सौवां हिस्सा अगर रहेगा तो उसको भी नाप देगा ना। स्क्रू स्क्रू गेज क्या करता है, zero point zero one millimetre है उसको भी नाप देगा। तो यानी अगर हम लोग यहां पर इसका मतलब इसमें जो नापे हैं, या फिर क्या कहते हैं मान लो दो मिलीमीटर है, ये यहां तक ऐसे कर दिए, या फिर दो एम एम का मान लो ये है, तो ये मान लो किससे नापे होंगे, दो मिलीमीटर का है। अरे भाई इसका मतलब क्या, हम लोग जरूर मीटर स्केल का इस्तेमाल करके इसको नापे होंगे। ये टू पॉइंट वन मिलीमीटर है, यानी वर्नियर कैलिपर का इस्तेमाल करके जब इसको नापे तो पता चला कि इतना है। जब इसी चीज़ को हम लोग नापे क्या चीज़ से, स्क्रू गेज से, तो वो यहाँ तक वैल्यू दिया। तो इसका मतलब तब पता चला कि अरे नहीं भाई, इसका एक्चुअल लेंथ जो है वो two point one three millimetre है। जब क्योंकि ये तो एक मिलीमीटर तक ही ना ले सकता था, तो दो मिलीमीटर तक नापा, दो मिलीमीटर से पॉइंट टू पॉइंट कुछ का नहीं बता सकता। वर्नियर कैलिपर क्या है कि मिलीमीटर में पॉइंट के एक अंक तक बाद तक भी बता सकता था, तो ये एक अंक बाद तक भी बताया। स्क्रू गेज क्या किया, और ज़्यादा करीब और ज़्यादा एक कम वैल्यू तक बता सकता था, छोटा से छोटा तक बता सकता था, यानी पॉइंट के बाद भी दो अंक तक बता सकता था मिलीमीटर। यानी ये देखो ये सब चीज़ जो है ना, ये मीटर स्केल कम से कम एक मिलीमीटर का लेंथ नाप सकता है, vernier caliper zero point one, screw gauge zero point zero one, तो ये सब इसका कहलाता है लीस्ट काउंट। यानी कि लीस्ट काउंट का मतलब कि कोई भी डिवाइस कम से कम कितना छोटा से छोटा वैल्यू को भी नाप सकता है, वही कहलाता है उसका लीस्ट काउंट, ठीक है। डेफिनेशन है नोट्स में, ठीक। तो ये एक मिलीमीटर तक को नाप सकता है, ये कम से कम जीरो पॉइंट वन मिलीमीटर तक, ये इसको zero point zero one millimetre तक, तो इसका लीस्ट काउंट एक मिलीमीटर, इसका इतना, इसका इतना। अब इस डिवाइस से अगर हम लोग नापेंगे तो ज़्यादा रिजोल्यूशन तक नाप सकेंगे ना, ज़्यादा डे, डेसिमल के बाद भी कुछ डिजिट तक नाप सकेंगे क्या। तो इसीलिए इसका लीस्ट काउंट याद रखना, जितना लीस्ट काउंट कम रहेगा उतना ज़्यादा प्रिसाइज्ड वैल्यू आएगा किसी भी चीज़ का। प्रिसाइज्ड वैल्यू कहने का मतलब या फिर precision हाई होने का मतलब, precision का मतलब कि हम लोग कितना ज़्यादा अंक तक उसको नाप सकते हैं ना। जैसे दो मिलीमीटर तक था, यहाँ नापे तो कम precision है, उससे ज़्यादा प्रिसाइज्ड वैल्यू ये है, उससे ज़्यादा प्रिसाइज्ड वैल्यू ये है, क्योंकि और ज़्यादा बारीक नाप लिए, रिजोल्यूशन और ज़्यादा हाई था, मेजरमेंट का जो रिजोल्यूशन है वो हाई था, अप टू हायर लिमिट हम लोग नाप लिए, एकदम आगे से आगे वैल्यू तक भी नाप लिए, छोटा से छोटा, यानी कि सिर्फ दो मिलीमीटर तक नहीं, टू पॉइंट वन या फिर टू पॉइंट वन थ्री तक है, वहां तक भी पहुंच गए।
नहीं तो जितना ज़्यादा बारीक तरीके से नाप लेंगे उतना अच्छा ना। जैसे कहते हैं, मान लो अक्सर कोई भी चीज़ होता है, जैसे मेरा हाइट है, अगर नापते हो तो मान लो अगर हाइट है मेरा पाँच फुट दस इंच, तो एक ऐसा स्केल का इस्तेमाल किए जिसमें इंच में ही बताता था, फुट में ही बताता था, तो पाँच फुट दस इंच नापे, ठीक है। लेकिन तुम क्या किए कि उसके बाद नहीं, एक मिल एक स्केल लेकर के आए, मीटर स्केल लेकर के आया ऐसा, उससे जब नापे अच्छे तरीके से बारीकी से, तो पता चला क्या कि नहीं पाँच फुट दस इंच तो है, लेकिन पाँच फुट दस इंच उसके बाद दो मिलीमीटर, पाँच फुट दस इंच दो मिलीमीटर, तो ये ज़्यादा प्रिसाइज वैल्यू हो गया। फिर एक और आदमी आया जो कि नापा वर्नियर कैलिपर्स वगैरह का भी इस्तेमाल किया, तो पाँच फुट दस inch two point one millimetre ऐसे बोला, तो और ज़्यादा प्रिसाइज वैल्यू हो गया, ज़्यादा बारीक नाप दिया ना, ज़्यादा बारीक वैल्यू जो होता है उसी को कहते हैं प्रिसाइज वैल्यू, ठीक। और एक आदमी नापा तो पाँच फुट दस inch two point one three millimetre, तो और ज़्यादा एकदम बारीक से बारीक डिजिट तक बताया ना, ज़्यादा से ज़्यादा डिजिट तक बता दिया ना ना, तो वो कहेंगे क्या कि उसका precision उतना हाई है। अगर हम लोग किसी डिवाइस से नाप रहे हैं, उस डिवाइस का लीस्ट काउंट जितना कम रहेगा, यानी कि वो जितना छोटा से छोटा वैल्यू तक को नापने में सक्षम रहेगा, तो वो उतना ज़्यादा प्रिसाइज वैल्यू देगा। यानी कि यहाँ से precision तो समझे हम लोग कि क्या कहते हैं, वो कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा कितना ज़्यादा रिजोल्यूशन तक, अप टू what limit तक नापा जा सकता है किसी वैल्यू को, वो उसका precision कहलाता है। तो ये जो precision है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया किसके, लीस्ट काउंट ऑफ डिवाइस के, डिवाइस के लीस्ट काउंट के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। डिवाइस का लीस्ट काउंट जितना कम रहेगा, जितना छोटा से छोटा चीज को नापने में वो सक्षम रहेगा, वो उतना ज़्यादा प्रिसाइज्ड वैल्यू देगा, यानी precision जो होगा उस measurement का वो बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। Precision का मतलब दशमलव के बाद भी कुछ अंक तक नाप देता है वो ना, ज़्यादा रिजोल्यूशन तक, ज़्यादा रिजोल्यूशन, ज़्यादा बारीक से बारीक रिजोल्यूशन हाई है। मतलब कभी देखते होगे कि अगर घास के मैदान में ढेर सारा घास खड़ा है, घास है, अगर तुम कैमरा ऑन किए और क्या कहते हैं सब घास एक दूसरे में लगा लगा सा ब्लर दिख रहा है, एक ही जैसा दिख रहा है, सिर्फ ग्रीन जैसा चादर जैसा, तो समझेंगे कि उस कैमरा का रिजोल्यूशन कम है। लेकिन अगर एक एक घास बारीकी से दिख रहा है और घास के ऊपर का पानी जो है बिंदा तक, उस पर ओस का जो बूंद जो गिरा हुआ है टिका टिका तक, वो भी कैमरा में एकदम क्लियरिटी से दिखाई दे रहा है, इसका मतलब उस कैमरा का रिजोल्यूशन हाई है। तो रिजोल्यूशन हाई है मतलब एकदम बारीक से बारीक चीज को भी दिखला दे रहा है, तो कहेंगे क्या कि उस कैमरा का precision हाई है। जो कैमरा जो वैल्यू दे रहा है ना वो एकदम प्रिसाइज्ड वैल्यू दे रहा है, precision उसका हाई है, फोटो का precision हाई है। उसी तरीके से यहाँ पर भी जो लेंथ नाप रहे हैं ना, measurement है, उसका precision बिल्कुल यहाँ पर सबसे ज़्यादा हाई है, क्योंकि और ज़्यादा डेप्थ तक बता देता है वैल्यू।
तो ये होता है precision. लीस्ट काउंट, कम से कम जितना वैल्यू तक को नाप सकता है कोई डिवाइस, वो हो गया लीस्ट काउंट। ठीक है, स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले सकते हो इसका, इसका पीडीएफ जो है, जो भी पढ़ाए हैं वो डिस्क्रिप्शन में है उसका, वहां से क्लिक करके आप नोट्स बना सकते हो। ठीक है, फिर बाय बाय। अब तुरंत आप लोग आगे मेजरमेंट, एरर इन मेजरमेंट यानी कि एरर एनालिसिस का क्लास भी कर लो फटाफट से। ठीक है, तो लंबा क्लास है, देख लो जरा।